Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी Rowlatt Satyagraha के बारे में। यहां पे दो चीजें जानने वाली है, रॉलेट क्या है, सत्याग्रह क्या है, सारी चीजें समझाऊंगा, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, मजा आएगा। पहले स्टोरी को कनेक्ट करें हम, तो पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया है, the advent of Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi India में आए, ठीक है। अब देखो आगे क्या होता है। महात्मा गांधी जब इंडिया में आते हैं तो वो इंडिया को पहले समझते हैं। तो in his first year he toured around the country, ठीक है, पूरे देश में उन्होंने क्या किया, एक भ्रमण किया, ठीक है, देखा सारी चीजों को। फिर उन्होंने क्या किया कि जो, जो उनके अर्लीस्ट इंटरवेंशंस थे वो लोकल मूवमेंट्स में थे। तो जैसे चंपारण, ठीक है, खेदा, अहमदाबाद, यहां पे उन्होंने क्या किया, यहां पे उन्होंने लोकल लेवल पे जो लोगों की डिमांड्स थी अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसमें लोगों का सपोर्ट किया और वो सक्सेसफुल भी रहे। वहां तक चीजें हमने देख ली है। अब समय आ गया था कि कहीं ना कहीं कंट्री में एक बड़े लेवल पे कुछ किया जा सके, मूवमेंट लॉन्च किया जा सके, किसके अगेंस्ट में, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में। तो देखो नेशनल मूवमेंट अब धीरे धीरे टेक ऑफ की स्थिति में आ रहा है, ठीक है। क्या होता है तो 1919 में, ठीक है, Gandhi ji gave a call for satyagraha against the Rowlatt Act. अब आपके मन में दो डाउट है, सत्याग्रह क्या है, रॉलेट एक्ट क्या है, गांधी जी ने क्यों कॉल दिया उसके अगेंस्ट में, ये सारी चीजें बताओ सर, बताऊंगा। देखो सबसे पहले मैं रॉलेट एक्ट की कहानी, कहानी के फॉर्म में सुन लो, मजा आएगा। रॉलेट एक्ट की कहानी बताता हूं। क्या हो रहा है कि ब्रिटिश भी देख रहे थे, समझ रहे थे कि भैया धीरे धीरे यहां पे क्या हो रहा है, पॉलिटिकल फर्मेंटेशन हो रहा है, पॉलिटिकल अपराइजिंग देखने को मिल रही है, लोग जो है अब क्या होते जा रहे हैं, मजबूत होते जा रहे हैं, लोगों के मन में एक विजन क्लियर होते जा रहा है कि गोरो लोगों को भगाना है यहां से, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट को हटाना है। तो अब क्या हो रहा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट भी अपनी पूरी टैक्टिक्स यूज कर रही थी कि कैसे नेशनल मूवमेंट को कर्ब किया जा सके, रोका जा सके, खत्म किया जा सके। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट एक लॉ लाती है इंडिया में, ठीक है, 1990 में एक लॉ लेके आते हैं, उस लॉ का नाम था रॉलेट एक्ट, ठीक है। रॉलेट एक्ट को एक ब्लैक लॉ भी कहा गया है इंडियंस के द्वारा। ब्लैक लॉ क्यों कहा गया है, ठीक है, आगे देखोगे तो डेविलिश एंड टेरेनिकल लॉ कहा गया है। क्या है समझाता हूं। तो इस लॉ के हिसाब से क्या था, ये कानून ऐसा था रॉलेट एक्ट कि British government, British police officials जो है तो वो किसी को भी अरेस्ट कर सकते हैं, किसी को भी मतलब किसी भी पॉलिटिकल लीडर को, पॉलिटिकल लीडर को अरेस्ट कर सकते हैं और पॉलिटिकल लीडर को अरेस्ट करके जेल में डाल देंगे। कब तक के लिए जेल में डाल देंगे, तो जेल में दो साल तक के लिए डाल सकते हैं विदाउट एनी ट्रायल। आज क्या होता है, जैसे अगर किसी को अरेस्ट किया पुलिस ने, तो आपने सिविक्स में पढ़ के आए हो कि डीके बासु गाइडलाइन और ये सारी चीजें जब पढ़ी थी हमने सिविक्स में, ठीक है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि सर History पढ़ाते पढ़ाते सिविक्स में ले गए हो, तो ये ही करना है आपको, ठीक है, आपको जंप करना है इधर से उधर। आप जब कनेक्ट करना सीख जाओगे तो History छोड़ो, सिविक्स छोड़ो, जियोग्राफी छोड़ो, हर चीज पढ़ने में मजा आएगा, ठीक है। तो अब देखो हमने सिविक्स में पढ़ा था कि इंडिया में आज क्या सिस्टम है, जैसे आप देखो डेमोक्रेटिक कंट्री में क्या सिस्टम है कि विद इन 24 आवर्स, 24 घंटे के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा अगर पुलिस अरेस्ट करती है तो। लेकिन रॉलेट एक्ट में क्या था प्रोविजन, अरेस्ट कर लो अरेस्ट करके दो साल तक भी अगर आप जज के सामने ट्रायल पे नहीं ले जा रहे हो तो भी काम चल जाएगा। आया समझ में? तो अब क्या है, ब्रिटिश गवर्नमेंट तो किसी भी पॉलिटिकल लीडर को अरेस्ट कर लेगी, जेल में डाल देगी और क्या बोलेगी कि तुम्हें दो साल बाद ट्रायल पे ले जाएंगे। दो साल तो अब गए बेचारे पॉलिटिकल लीडर के, ठीक है, दो साल तो गए, पॉलिटिकल लीडर नहीं, वो हमारे लिए तो क्या है, देश के लिए अपनी मतलब एक तरह से कहते हैं अपना जीवन के दो साल बहुत मायने रखते हैं, तो अपने जीवन के दो साल वो देश के लिए जेल में डाल देंगे और बिना किसी गुनाह के, ठीक है, on the basis of suspect, सिर्फ क्या कह सकते हैं ना कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि ये आदमी ने कुछ गड़बड़ की है तो इसको अरेस्ट कर लो, दो साल बाद कोर्ट में ले जाएंगे, अगर नहीं की होगी तो छोड़ देंगे, ठीक है। तो लेकिन दो साल तो गए। तो यहां पे क्या है कि जितने भी इंडियन लीडर्स थे जैसे महात्मा गांधी, तो उन लोगों ने बोला कि ये लॉ तो बहुत गलत है। महात्मा गांधी, मोहम्मद अली जिन्ना, तो अलग-अलग लीडर्स ने इस लॉ को क्या किया, अपोज किया, ठीक है। तो इस लॉ को अपोज किया and therefore Gandhi ji gave a call for satyagraha against Rowlatt Act. Satyagraha अभी बताता हूं, रॉलेट एक्ट समझ में आ गया ना आपको कि रॉलेट एक्ट क्या था, कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा एक जो लॉ पास किया गया था जिसके चलते बिना किसी ट्रायल के किसी भी पॉलिटिकल लीडर को अरेस्ट किया जा सकता था दो साल तक के लिए, ठीक है। अब ये लॉ जो था तो ये एक तरह से क्या है, लिबर्टी के कंसेप्ट के बिल्कुल अगेंस्ट था, आजादी के बिल्कुल अगेंस्ट था ना, कि आप किसी की भी आजादी को बंद कर दे रहे हो दो साल के लिए। फिर उसके बाद में क्या है, तो ये जब ऐसा लॉ पास हुआ तो सारे लोगों ने क्रिटिसाइज किया और महात्मा गांधी ने सोचा कि ये सही मौका है, तो उन्होंने सत्याग्रह लॉन्च करने की बात की। अब ये सत्याग्रह क्या है, ठीक है, सत्य प्लस आग्रह, मतलब you are appealing to the truth, आप ट्रुथ की बात कर रहे हो, सच की बात कर रहे हो। तो यहां पे महात्मा गांधी ने दो प्रिंसिपल्स दिए कि हम ट्रुथ को अपील करेंगे, मतलब सच दिखाने की कोशिश करेंगे, हम ब्रिटिश गवर्नमेंट को बताएंगे कि आप गलत कर रहे हो, ये सही नहीं है, ठीक है। और अगली चीज क्या है, इसमें हम किसी प्रकार के वायलेंस का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो ट्रुथ और नॉन वायलेंस ये दो पिलर थे, ठीक है, ये दो पैर थे महात्मा गांधी की आइडियोलॉजी जो थी सत्याग्रह। और सत्याग्रह ऐसा नहीं कि इंडिया में ही वो इंप्लीमेंट कर रहे हैं, सत्याग्रह का ये जो प्रिंसिपल था इसे वो साउथ अफ्रीका में एक बार एक्सपेरिमेंट कर चुके थे, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने ट्रुथ और नॉन वायलेंस इन चीजों का आ, सहारा लेते हुए अपनी आइडियोलॉजी समझाई कि हम रॉलेट अगेंस्ट के आ, मतलब रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में क्या करेंगे, सत्याग्रह लॉन्च करेंगे। आगे समझ में, मतलब नॉन वायलेंट तरीके से हम प्रोटेस्ट करेंगे, ठीक है, और जिसमें हम ट्रुथ को अपील करने की कोशिश करेंगे, उन्हें बताएंगे कि ये गलत कर रहे हो आप, ठीक। अब देखो क्या है, leaders criticise the act as devilish and tyrannical. मतलब डेविलिश क्या होता है, दानव की तरह है ना ये एक्ट, तो क्या है किसी को पकड़ लिया जेल में डाल दिया दो साल तक। टेरेनिकल मतलब क्या है कि ब्रिटिश टेरेनी है, ब्रिटिश जो है तो बहुत ज्यादा क्या कर रहे हैं, अपना जो अथॉरिटेटिव रिजीम दिखा रहे हैं कि नहीं हमारे पास में सब कुछ पावर है, हम सब कुछ कर सकते हैं, हम गवर्नमेंट है। तो इस एक्ट को लीडर्स ने इस तरह से क्रिटिसाइज किया। फिर क्या होता है, तो Therefore Gandhi ji asked the Indian people to observe 6 April 1919 as a day of non violent opposition to this act, ठीक है। और महात्मा गांधी ने बोल दिया कि हम क्या करेंगे, सिक्स अप्रैल को Rowlatt Satyagraha लॉन्च करेंगे। सिक्स अप्रैल से हम क्या करने वाले हैं, Rowlatt Satyagraha लॉन्च करने वाले हैं हम, अ, पूरी कंट्री में, ठीक है। उन्होंने अपील किया कि सारे लोगों को क्या करना होगा, स्ट्राइक्स नॉन नॉन वायलेंट तरीके से। देखो नॉन वायलेंस पे मैं बार-बार फोकस कर रहा हूं क्योंकि उनकी पूरी फिलोसॉफी में नॉन वायलेंस बहुत ज्यादा मायने रखता था। तो महात्मा गांधी ने कहा कि सिक्स अप्रैल को हम क्या करेंगे, अ, सिक्स अप्रैल 1919 को we will observe the day as a non violent opposition to this act. तो Rowlatt Satyagraha लॉन्च किया जाएगा। अगर हेडिंग समझ में, दी Rowlatt Satyagraha, तो ये Rowlatt Satyagraha की पूरी कहानी है। तो Rowlatt Satyagraha का जो भी हुआ वो मैंने आपको समझा दिया। अब आगे देखो, इतना ही नहीं है, अब सिक्स अप्रैल को लॉन्च किया गया Rowlatt Satyagraha, इंडियन लीडर्स ने पार्टिसिपेट किया। अ, Satyagraha Sabha were set up to launch the movement. Satyagraha Sabha मतलब लोग ग्रुप्स बना के डिस्कस करते थे कि हमें क्या करना है, तो लोगों ने बोला कि हम यहाँ पे धरने पे बैठने वाले हैं, मतलब रोड पे बैठ जाएँगे, मारेंगे पीटेंगे किसी को कुछ नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, चुपचाप प्रोटेस्ट करेंगे कि ये, अ, ब्लैक लॉ है, ये डेविलिश है, ये टेरेनिकल है, लॉ गलत है, इसको इसे वापस लेना होगा आपको, ठीक है। तो Satyagraha Sabha were set up to launch the movement, ठीक है। और इसे ऐसे ही धीरे से क्या होता है, Rowlatt Satyagraha लॉन्च होता है। इसमें क्या, इसे this law was considered as the first all India struggle against the British government. पहला इंडिया का ऑल इंडिया, अ, स्ट्रगल। जैसे आपने चंपारण का मूवमेंट देखा, खेदा का देखा, अहमदाबाद का देखा, तो ये क्या थे, ये रीजनल मूवमेंट थे। लेकिन Rowlatt Satyagraha को ऑल इंडिया मूवमेंट की तरह कंसीडर किया गया, ऑल इंडिया स्ट्रगल की तरह कंसीडर किया गया, ठीक है, अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट। मतलब महात्मा गांधी ने अपील पूरी इंडिया की पूरी जनता से की थी ना कि आपको क्या करना है, सिक्स अप्रैल को ये ऑब्जर्व करना है। तो इस तरह से क्या है कि पहला all India struggle against British government देखने को मिला। अभी देखना ये क्या है, सब चेन में चल रही है। तो Rowlatt Satyagraha के बाद में आगे हम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पढ़ेंगे, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। क्लियर। अब क्या होता है, there were a number of demonstrations and hartals in countries. तो लोग अलग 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 जगह क्या करने लगे, प्रोटेस्ट करने लगे। हड़ताल हो रही है देश में अलग अलग जगह, ठीक है। लोग क्या कर रहे हैं, हड़ताल पे बैठ गए कि हम काम नहीं करेंगे, या फिर कह सकते हैं कि आप हमारी ये मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, मतलब ये लॉ को हटा दो, ये लॉ बहुत गलत है, इससे क्या हो रहा है, लोगों को बहुत ज्यादा सफर करना पड़ सकता है, ठीक है। अब आप देखो ब्रिटिश को इतने अच्छे तो नहीं थे कि आप हड़ताल करोगे और वो आपकी आरती वारती उतारेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे गड़बड़ क्या होती है, what was the response from the government side, ठीक है। गवर्नमेंट ने क्या रिस्पॉन्स दिया, तो ब्रिटिश रिस्पॉन्स क्या था, ब्रूटल मेजर्स टू सप्रेस। देखो क्या होता है कि ब्रिटिश अभी तक ये इस तरह का प्रोटेस्ट देखा नहीं उन्होंने कि लोग पीसफुली बिना किसी मारधाड़ के प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करती है, ब्रिटिश रिस्पॉन्स देखो, तो उन्होंने देखा कि लोग यहाँ पे धरने पे बैठे हैं, लोग सिर्फ आवाज लगा रहे हैं कि लॉ वापस लो, ये करो वो करो। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, डंडे वंडे लेके आ गए, वो पिटाई चालू कर दी, ठीक है। तो British response was the brutal, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं, ब्रूटली मतलब भयानक तरीके से मारपीट करके, ये वायलेंस का इस्तेमाल करने गए। They they took violence, violent as a means to suppress the movement, ठीक है। मूवमेंट को खत्म करने के लिए उन्होंने वायलेंस का इस्तेमाल किया। अब उसके चलते क्या होता है, उसके चलते अब दिखती बात है कि लोग उतने ट्रेंड नहीं थे। अब ब्रिटिश, अ, जो पुलिस ऑफिसर्स थे वो लोगों को मारेंगे, लोग ब्रिटिश पुलिस ऑफिसर्स को मारेंगे। तो कहीं ना कहीं क्या होने लगी थी, चीजें बिगड़ने लगी थी। चीजें जब बिगड़ने लगी थी तो इसके चलते क्या होता है, इसके चलते जनरल डायर को कमांड देके वो मार्शल लॉ लगा देते हैं। क्या होता है, मतलब कर्फ्यू लगा दी एक तरह से, ठीक है, ऐसे समझ लो। क्या होता है कि यहां पे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब ब्रूटली सप्रेस करना स्टार्ट किया, मारना पीटना चालू किया, लोगों ने भी रिटेलिएट किया, ठीक है, लोगों ने रिटेलिएट कैसे किया, तो लोगों ने भी मारना पीटना चालू किया, पत्थर मार के भाग जाते थे, ठीक है। तो उस तरह से क्या हुआ, उस तरह से जब दोनों तरफ से वायलेंस होने लगा तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने मार्शल लॉ इंपोज कर दिया। ब्रिटिश गवर्नमेंट को तो एक फ्री हैंड मिल गया कि हाँ भैया कर्फ्यू लगा दिया, लोग हिंसक होते जा रहे हैं, कर्फ्यू लगा दिया, ठीक है। अब कर्फ्यू लगा दिया तो कर्फ्यू में क्या होता है कि लोग एक साथ कहीं पे इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। जैसे आपने अभी कोरोना वायरस के चलते जो लॉकडाउन रहा था तो उसमें देखा होगा कर्फ्यू लगते थे, मतलब लोगों को क्या एक जगह गैदर नहीं होने दिया जाता था, इकट्ठा नहीं होने दिया जाता था, ठीक है। अब कर्फ्यू लगा है और उसी कर्फ्यू के बीच में infamous incident of Jallianwala Bagh massacre took place, ठीक है। तो यहां पे जलियांवाला बाग मसाकर जो होता है वो आ, होता है, ठीक। कैसे होता है, क्या होता है, अब मैं समझाता हूं। देखो तो यहां तक कहानी समझ में आ गई ना आपको कि कर्फ्यू लगा दिया है अब, क्यों? क्योंकि वायलेंस दोनों तरफ से देखने को मिल रहा है, अब लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। लेकिन पंजाब में अमृतसर में क्या होता है, बैसाखी का फेस्टिवल रहता है। बैसाखी के फेस्टिवल में लोग मेले वेले लगते हैं, घूमने आते हैं। तो एक पार्क है था, ठीक है, आज भी है, जलियांवाला बाग जो पार्क है अमृतसर में। तो in Amritsar on Baisakhi day thirteen April, ठीक है, थर्टीन अप्रैल के दिन क्या होता है, लोग गांव से, उन्हें क्या पता कर्फ्यू क्या होता है, लोग घूमने फिरने आए थे मेले में, ठीक है, लोग मेले में घूमने आए थे, ठीक, अलग अलग जैसे सर्कस चल रहा है वो देखने आए थे, सारी चीजें करने आए थे। उसके बाद में कुछ लीडर्स भी थे, तो उन्होंने सोचा कि मेले में चल के हम कुछ बात कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, मीटिंग्स कर लेते हैं, सारी चीजें। अब क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को पता चल गया कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे मेले में भीड़ इकट्ठा हो रही है, कर्फ्यू लगा हुआ है। अब उसके चलते क्या होता है, तो in thirteen in Amritsar on Baisakhi day thirteen April General Dyer inflicted brutal suppression and killed many innocents. क्या होता है यहां पे, तो जनरल डायर जो है, जनरल डायर को जब पता लगा कि यार यहां पे क्या हो रहा है कि मीटिंग एक तरह से हो रही है या फिर लोग इकट्ठे हुए, कर्फ्यू लगा हुआ है, जनरल डायर ने सोचा ये अच्छा मौका है लोगों को डराने का, ठीक है। तो जनरल डायर अमृतसर में जो पार्क था, अमृतसर में जो बाग था जलियांवाला बाग, ठीक है, वहां पे आता है, वो गेट लगाता है, गेट लगा के जितने भी लोग थे सबके ऊपर गोलियां चलवा देता है, सबके ऊपर गोलियां चलवा देता है, ठीक है। तो General Dyer inflicted brutal suppression and killed many innocents. अब जो लोग गांव से मेले में घूमने आए थे, बताओ जरा सोच के उनकी क्या गलती थी? कोई गलती नहीं थी, लेकिन उन लोगों को क्या करना पड़ा, आ, मतलब उन लोगों को आ, अपनी जाने गंवाना पड़ी, ठीक है। तो ये समस्याएं हुई, ठीक है, ये सारी समस्याएं हुई और इन समस्याओं के चलते क्या होता है, आप देखोगे कि रॉलेट सत... अब अब कनेक्ट करो बस, अब पूरी थ्रेड को जोड़ दो। तो Rowlatt Satyagraha, रॉलेट एक्ट पास किया, पीसफुली प्रोटेस्ट करने का तय किया महात्मा गांधी ने, ठीक है। सिक्स अप्रैल को Rowlatt Satyagraha लॉन्च किया गया, Rowlatt Satyagraha चला, लोगों ने मीटिंग्स वगैरह, धरने वगैरह रखे, लेकिन जब वो ब्रिटिश रिस्पॉन्स थोड़ा सा ब्रूटल हुआ तो लोग भी वॉलेंट हो गए। अब उसके चलते कर्फ्यू लग गया। उस कर्फ्यू में कहीं ना कहीं जलियांवाला बाग इंसिडेंट में वो कर्फ्यू का सबसे अगली फेज देखने को मिला, ठीक है। मसैकर हुआ, नरसंहार हुआ, जनरल डायर ने कितने सारे लोगों को मार दिया, इनोसेंट थे सारे लोग। और ठीक, अब जब ये इतना ज्यादा ब्लडशेड हुआ, इतना सारा खून बहा हमारे लोगों का, तो Indians were enraged by this, ठीक है, इंडियंस को बहुत गुस्सा आया, इंडियंस को बड़ा बुरा लगा, ठीक है। अब जैसे मान लो अमृतसर में किसी के रिश्तेदार होंगे, वो तो मेले में घूमने गए, बच्चे भी होंगे, बूढ़े भी होंगे, महिलाएं भी होंगी। जब इस तरह से लोगों की जानें गई तो लोगों ने अब नॉन वायलेंस और सारी चीजों को एक तरफ रखा और लोग भी रोड पे उतर आए, मारपीट चालू हो गई, ठीक है। लोग ब्रिटिश ऑफिशियल्स की, जैसे गवर्नमेंट, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं, पुलिस स्टेशन हैं, इन पे हमला करने लगे। और पुलिस, क्योंकि देखो state is the most powerful body in the country, ठीक है, सबसे ज्यादा पावर गवर्नमेंट के पास होती है, तो गवर्नमेंट ने भी फिर ब्रूटल रिप्रेशन, गवर्नमेंट ने और लोगों को मारना पीटना चालू कर दिया। जो भी प्रोटेस्टर्स थे तो जो रोड पे निकल रहे थे उन्हें उनके और पिटाई होने लगी। तो एक तरह से चारों तरफ आग, चारों तरफ खून, ये सारी स्थिति हो गई है, ठीक है। इंडियन लीडर्स बहुत डिसअपॉइंट हुए इस चीज से कि कहां से कहां पहुंच गया मूवमेंट। इंडियन मासेस बहुत ज्यादा परेशान हुई। जब सारी समस्याएं हुई ना, तो लोगों ने फिर क्या किया, बहुत पैसिवली प्रोटेस्ट किया। तो जैसे Rabindranath Tagore express the pain and anger of country by renouncing his knighthood. Renouncing, renouncing his knighthood क्या है ये समझो। देखो आपने देखा होगा कि आ, मतलब गवर्नमेंट ने मुझे किसी प्रकार का अगर क्या दिया, टाइटल दिया, फॉर एग्जांपल जैसे हम ले रहे हैं, देखो सिर्फ एग्जांपल, गवर्नमेंट ने मुझे पद्मश्री दिया, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट सही तरह से काम नहीं करी, तो आपने देखा होगा ना बहुत सारे लोगों ने क्या अपने पुरस्कार लौटाना चालू कर दिए थे कंट्री में। बीच में एक बार एक ऐसा मोमेंट आया था, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, अपने जो भी उनको गवर्नमेंट की तरफ से जो भी टाइटल्स मिले रहते हैं, जो भी अवार्ड्स मिले रहते हैं, जो भी किसी प्रकार की रिकग्निशन मिली रहती है, तो वो वापस लौटा देते हैं। तो यहां पे क्या होता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे तो बहुत अच्छा, मतलब कह सकते हैं उनकी लिटरेचर पे कमांड बहुत अच्छी थी, उन्हें नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है, इसी चीज के लिए। तो क्या होता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर को ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी तो उन्होंने नाइटहुड का टाइटल दिया था। नाइटहुड क्या होता है, तो ब्रिटेन में वो लोग एक तरह से एक ऑनरी टाइटल देते हैं, ठीक है। नाइट्स, नाइट्स कौन होते हैं, तो सोल्जर वगैरह जैसे मास्क लगा के सोल्जर जो घूमते हैं ब्रिटिश, तो वो सोल्जर्स जो थे, तो वो सोल्जर्स की जो लॉयलिटी रहती थी स्टेट के टूअर। अब क्योंकि हम उस समय किसके अंडर में थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में, अंडर में थे, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट हमें यह समझती थी कि हाँ सारे इंडियंस जो हैं तो वो हमारे ही अंडर में हैं, ठीक है। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को उनके लिटरेरी वर्क के लिए उन्होंने एक तरह से रिकॉग्नाइज किया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटेन से, क्या नाइटहुड का टाइटल देके। तो जैसे हमारे यहाँ भारत रत्न हम टाइटल देते हैं ना, तो वैसे इतना हाई टाइटल नहीं था, लेकिन वो एक ऑनरी टाइटल होता है, ठीक है। तो रविन्द्रनाथ टैगोर को वो टाइटल मिला था, ठीक। अब क्या होता है, रविन्द्रनाथ टैगोर को जो टाइटल मिला था, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने जलियांवाला बाग इंसिडेंट के कारण उसे क्या किया, आ, उसे एक तरह से रिनाउंस कर दिया, ठीक है, डिनाउंस कर दिया कि मुझे ये नहीं चाहिए आपका टाइटल, ठीक है। तो Rabindranath Tagore express The pain and anger of country by renouncing his knighthood. उन्होंने बोल दिया मुझे चाहिए नहीं आपकी रिकॉग्निशन, या आप वापस रख लो। तो रविन्द्रनाथ टैगोर के साथ महात्मा गांधी और बहुत सारे लोगों ने क्या किया, अपने अपने टाइटल सरेंडर कर दिए थे और बोला कि हम आ, आपके इस एक्ट के कारण बहुत गुस्सा हैं, हम बहुत दुखी हैं और हम आपसे किसी तरह की रिस्पेक्ट नहीं चाहते हैं, आप रखो आप, आपके पास में, इस तरह से, ठीक है। अब देखो ये Rowlatt Satyagraha जो लॉन्च हुआ था, तो पूरी कहानी Rowlatt Satyagraha से चालू हुई है। अच्छा, Rowlatt Satyagraha में हमने कुछ अचीव भी किया या ना, नहीं किया, ये बताना है आपको। तो अचीव किया हमने, बहुत कुछ अचीव किया। देखो तो Hindus and Muslims were united in fight against British rule. अब देखो जब जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ तो मेले में तो सब जाएंगे, हिंदू मुस्लिम सभी लोग जाएंगे, तो लोगों को यह लगा कि यार हम हिंदू मुस्लिम करते रह जाएंगे और क्या होने वाला, जैसे बंगाल पार्टीशन वगैरह में हमने देखा कहीं ना कहीं पार्ट वो होने लगी थी, एक तरह से हिंदू और मुस्लिम के बीच में थोड़ी सी ड्रिफ्ट देखने को मिलने लगी थी, मुस्लिम लीग वगैरह जैसे ऑर्गेनाइजेशन बन गई थी। तो क्या होने लगा था, हिंदू मुस्लिम्स के बीच में डिसयूनिटी जो देखने को मिल रही थी, तो वो फिर से यूनाइटेड हुए, ठीक है। लोगों को समझ में आया कि एक साथ यूनाइटेड रहना होगा। महात्मा गांधी ने इस चीज को बहुत अच्छी तरह से कैपिटलाइज करने की कोशिश करी, ठीक है। Mahatma Gandhi and his opinion, उनका ओपिनियन क्या था कि India is land of all, मतलब हिंदूज के लिए भी मुस्लिम के लिए जितने भी रिलीजन के लोग हैं सभी लोगों की क्या है, आ, जमीन है भारत में, तो सभी लोगों को एक साथ मिलकर क्या करना होगा, इसे आजाद भी करवाना होगा, ठीक है। He was keen that Hindus and Muslim support each other in any just cause, ठीक है। कोई भी जस्टिफाइड कॉज है, आजादी चाहिए तो सिर्फ हिंदू को नहीं मिलेगी, सिर्फ मुस्लिम्स को नहीं मिलेगी, सबको यूनाइटेड होना होगा, ठीक है, सबको एक साथ संगठित होकर ही लड़ना होगा ब्रिटिश रूल से। आया ना समझ में? तो ये पूरी कहानी रही, ये पूरी फ्रेम लाइन रही किसकी, Rowlatt Satyagraha की। I hope आपको चीजें समझ में आई है। अब नेक्स्ट टॉपिक जो है अपना, उसको यहां से रिलेट करेंगे हम हिंदू मुस्लिम यूनिटी से। क्या होता है कि देश में जलियांवाला बाग इंसिडेंट के कारण लोगों के अंदर गुस्सा भरा हुआ है। जैसे देखा हमने कि लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है, लोग मारपीट पे भी उतर रहे थे, लोगों ने पैसिवली, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या किया, अपना टाइटल सरेंडर कर दिया नाइटहुड का, तो लोग वो भी चीजें कर रहे थे, ठीक है। अब क्या होता है, अब अगले फ्रंट पर अगर आप चीजों को समझेंगे तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी को फोर्ज करने का एक और अच्छा मौका था खिलाफत इशू को उठाने का। खिलाफत इशू क्या है नहीं पता है, मैं बताऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो अगला टॉपिक पढ़ेंगे वो खिलाफत इशू से जुड़ा हुआ पढ़ेंगे। Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, ठीक है, सारी चीजें, मतलब सारे सब्जेक्ट्स जो आप देख रहे हैं, सारे सब कुछ सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, जिन्हें आप क्या कर सकते हो, बहुत आसानी से पढ़ सकते हो। सारे video lectures free of cost available है। मजेदार बात यह है, तो आप अपना सिलेबस, पूरा सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.